और बहुत अच्छी बात है कि सब लोग कोश्चन्स को बार बार रिवाइस कर रहे हूं और रिवाइस करना भी चाहिए क्योंकि कोश्चन ही केवल आगे करने से कोई फाइदा नहीं है जब तक आप रिवीजन नहीं करोगे तो ये बहुत पॉस्ट्यू साहिं कि लगातार आप रिवीजन कर रहे हैं इससे अच्छा कुछ भी नहीं है और करना भी चाहिए तो लग करके तैयारी करें और तुम्हें मालुम है कि मास्टर स्रीज और चलेंजर स्रीज दोनों NCRT वेस्ट स्रीज हैं अगर इन दोनों क्ला आप बहुत अच्छे निकल जाओगे तो देखते हैं एक मिनट बहुत अच्छे से आप आगे निकलोगे दौर में और एक सेकंड कुछ गड़बड हो रहा है इसको लाइब चैट को तो देखते हैं दोनों स्रीज जो है वो चैलेंजर स्रीज मास्टर स्रीज बीस्ट अन NCRT वुक और एक भी कोश्टन NCRT से बाहर से मनें नहीं उठाया है चैलेंजर श्रीज आपको तयार करती है चैप्टर वाइस और चैप्टर वाइस तयारी का मतलब एक सॉलिट तयारी आपकी हो रही है तो चैलेंजर स्रीज जो साम को साथ से आट लाइफ क्लास चलती है वो चैप्टर वाइस चलती है अब जैसे आज साम को चैलेंजर स्रीज में ट्रांस्पोर्ट इंप्लांट्स और उसके बाद master series जो आज चलने जा रही है master series पूरी बायो से questions पूचे जाते हैं इसका मतलब master series हमको पूरा बायो तयार करा रही है और challenger series हमको chapter wise तयार करा रही है तो अगर लग करके हम मेनत करते रहेंगे तो एक अच्छी रहेंग के साथ हम नीट में success होगे और जिससे हमारा स्वपना भी पूरा होगा एक अच्छा कालिज भी हमको मिलेगा तो जितने भी नए लोग हैं या जो भी लोग हैं चैनल को सब्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर ले और वीडियो को अपने अपने ग्रूप में जरूर सेयर कर ले तो master series पूरी बायो से question पूछे जाते हैं अभी तक master series में मैंने 45 series करा चुके है 45 series master series की हो चुकी है आज 46 नमबर की हम master series कराने जा रहे हैं और देखते हैं कौन बनेगा champion इस master series 46 का क्या आज फिर दो लड़कियों के बीच होगी भिलंत या दो लड़कों के बीच होगी भिलंत या लड़की और लड़कियां आपस में बिढ़ेगी या होगी भाई बैनों के वीच टक कर ये तो समय बताएगा क्या इजाज अपने पुराने इतिहास को दोहरा पाएंगी या रस्मी जो बर्चस कायम किये हैं कौन बनेगा champion में साथ बार लगातार champion बनी है क्या आज इतिहास को दोहराएंगी या आउधिस दो बार जो champion रह चुके हैं वो अपने इतिहास को दोहराएंगे या सिमिरन और इस्निहल ये अपने पुराने रिकार्ड को पुराने इतिहास को दोहराएंगे या रोहन अपने पुराने रिकार्ड को repeat करेंगे और ये एक बात तुमको बता दें ये प्रकति का नियम है recapitulation la recapitulation la किस ने दिया था हीकल ने दिया था और Recapitulation Law में क्या ही कलने कहा था कि प्रतिक आर्गेनेजम अपनी इम्बरानी के स्टेज में अपने एंसिस्टर की लाइफ हिस्ट्री को रिपीट करता है तो क्या तुम आज अपनी हिस्ट्री को रिपीट करोगे ये तो समय बताएगा कौन बनेगा चंपियन और यूट्यू देखने को पा रहे हैं पहला कोश्चन आपकी स्कीन पर आ चुका है और देखते हैं कौन बनेगा चंपियन पहला कोश्चन आपकी स्कीन पर आ चुका है कौन बनेगा चंपियन जहां से इजाज ने छोड़ा था वहीं से मैच स्टार्ट कर दिया इजाज ने इजाज कल जह second number पर रोहन का answer आया है question यह है art warm sponge tap warm and leach are क्या है bisexual है मतलब male reproductive organs और female reproductive organs एक ही body में पाय जाते हैं और एक ही body में पाय जाते हैं तब उसे bisexual कहते हैं answer सभी का सही है नीता सही answer है हरसा हरी सही answer है मोना नागर सही answer प्राणजर राजुरौए रस्मी जा एसनेहल सिमिरन रोहन सभी का answer है लेकिन बाजी किसने मारा है इजाज ने इजाज ने कल साम को जहां से मैच को छोड़ा था वहीं से starting कर दी है और सब लोग देखते रह गए चलिए question number two ये आपकी स्कीन पर question number two देखते हैं कौन बनेगा champion किस में कितना है दम दिखाने का पूरा मौका और इजाज कोई मौका नहीं दे रही है सिमिरन को सिमिरन को कोई मौका इजाज नहीं दे रही है रस्मी को कोई मौका नहीं दे रही है सबसे पहले इजाज का answer आया उसके बार रस्मी का उसके बाद सिमिरन का उसके बार राजुराय का उसके बाद सभी का आया है और सही एंसर है क्या धिया गये फ्ली फार्म app प्रेटस पौन इंदार फ्ली फार्म एप्रेटस किस में पाय जाता है सिनर जिड से अज फिर से बेरी गोड इजाच जहां से तुमने मैच छोड़ा था वही से मैच की करदी है स्टार्टिंग और किसी को कोई मौका नहीं है खाता खोलने का देखते हैं कौन बनेगा चंपियन इस दंगल का देखते हैं कौन बनेगा चंपियन कोश्चन नमबर तीन आपकी स्कीन पर आचुका है कोश्चन नमबर तीन देखते हैं किसका आता है एंसर सही कोश्चन नमबर तीन देखते हैं किसका आता है सही कोश्चन नमबर तीन देखते हैं किसका आता है सही सबसे पहले राजुराय तुम्हारा एंसर गलत है कोश्चन नमबर जरूर टाइप करिए और फिर से इजाज ने किसी को मौका नहीं दिया इजाज के जस्ट बार से विलन हरानी का इसर आया है उसके बाद रोहन का आया है तो इजाज के तीन पॉइंट है और किसी को कोई मौका इजाज नहीं देना चाहती है और नीता जी नेट स्लो चल लहा है बिटियाएव इसके लिए हम क्या बताएं कोई भी कल्प नहीं है प्रियास करिये अब नेट शलो है तो अब क्या बताएं हमको तो ज़्यादा मालूम नहीं है नेट के बारे में कोश्चन यह दिया गया है क्लाइटूरिस आप फिमेल होमोलोगस टू पैनिस आप मेल मेल का पेनिस और क्लाइटूरिस फिमेल का एक दूसरे के होमोलोगस आरगन होते हैं तो कोश्चन नमर तीन का थर्ड एंसर सही है बेरी गुट इजाज आग उगल नहीं है आज और अपने आज पास बिलकुल किसी को कोई मौका नहीं दे रही है इजाज ताकत सभी लगा रहे हैं लेकिन मौका किसी को नहीं दे रही है इजाज कोश्चन नमर चार आपकी स्कीन पर आचुका है कोश्चन नमर चार आपकी स्कीन पर आचुका है और कोश्चन वेच वन आप दा पालोइंग हार्मोन रिलीजिंग आयूडियस कौन सा हार्मोन रिलीजिंग आयूडियस है तो question number 4 का first answer सही है इस question को हम तुम से पूछते हैं किस ने दिया है सबसे पहले जवाब इसका तुम बताओगे संदीब मिस्रा क्लासेश चैनल के उपर आपका स्वागत है क्या संदीब नविता के पिताजी है तो very good सभी ने answer सही दिया है first answer है question number 4 का और किस ने दिया है answer सबसे पहले जवाब मैंने तुम से मागा है अभी तक किसी का जवाब नहीं आया है अच्छा ठीक है ओके है नविता answer बिलकुल तुमारा सही है अब हमें बताइए सबसे पहले very good पूरिमा ने बता दिया एजाज ने सबसे पहले answer दिया है very good आज एजाज किसी को कोई मौका नहीं दे रही है एजाज किसी को कोई मौका नहीं दे रही है और जहां से कल तूफानी पारी खेली थी उसी तूफानी पारी को आगे कि लगातार बढ़ाती हुई तो question no.4 का first answer है ये । एक ऐसा है जो हारबोन release करता है अगला question आपकी screen पर question no.5 देखते हैं कौन बनेगा champion चंपियन कोश्चन नमर फाइव आपकी स्कीन पर कौन बनेगा चंपियन देखते हैं किसका एंसर सही होता है सबसे पहले आज इजाज क्या सोच के आई हैं ये तो हमें चिंता में डाल दिया है इजाज किसी को कोई मौका नहीं देना चाहती है इजाज पांच फर आ चुकी है बेरी गोट इजाज आज पांच पर तुम खेल रही हो इस समय किसी के पास कोई मौका नहीं है खाता खोलने का भी मौका नहीं दे रही है इजाज ऐसी भरसात पॉइंटों की आज पहली बार देख रहे हैं बेरी गोट इजाज और कोश्चन नमर फाईव का सेकेंड एंसर सही है इजाज ने किसी को कोई खाता खोलने तक का मौका नहीं दिया है किसी भी प्लेयर के ओपर इसा इजाज कोई तरस नहीं कर रही है और होना भी चाहिए मैदान में कोई तरस नहीं होना चाहिए question number 6 आपकी स्कीन पर आने वाला है देखते हैं कौन बनेगा champion आज का किस में कितना है दम और दिखा लीजिए किस में कितना दम है question number 6 और question number 6 किस में कितना है दम दिखा लीजिए मौका तुमारे पास है सबसे पहले answer आया है नविता का नविता ने दिया answer नविता ने अपना खाता खोल दिया है और देखे सभी का answer गलत है question number 6 का सभी का answer गलत है question क्या कर रहा है which आपदा following subunit attached to mRNA कौन सी subunit mRNA से attach होती है तो mRNA से सुन लीजिए सभी लोग सभी लोगों के लिए मैं बात बता रहा हूं अच्छा प्रांजल तुमने कहा सही है अलाकि मोना नागर का सही answer है प्रांजल का सही answer है नविता ने सबसे पहले answer दिया है बाकी सभी का गरत है और बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर का answer गरत है दुक्की बात तो ये है देखिए राइबोसोम की इसमाल subunit राइबोसोम की इसमाल subunit attach होती है mRNA से तो इसमाल subunit कौन सी है 40S से तो राइबोसोम की 40S subunit mRNA से attach होती है तो देखिए कितना आसान question था NCRT के तो सारे question है और देखिए हमसे गलती हो रही है मैं बार बार कह रहा हूं की पीज नंबर छोड़ करके बाकी सब कुछ हमें तयार करना है तो देखिए राइबोसोम की कौन सी subunit mRNA से attach होती है 40S subunit attach होती है mRNA से तो किवल तीन लोगों का answer सही आया है सबसे पहले नविता ने दिया प्रांजल का सही है मोनानागर का सही है बाकी सब के answers गलत है तो question number 7 की तरह पहम बढ़ने जा रहे हैं ऐसी गलतिया मत करिए NCRT खूब पढ़िए जितना NCRT पढ़ लोगे फाइदा होतना होगा आ चुका है question आपके सामने ओफो बाया तुम लोगों से हम कहते है NCRT खूब पढ़ हो खूब पढ़ हो लेकिन तुम लोग NCRT नहीं पढ़ रहे हो इसी का करण है कि question हमारे गलत हो रहे है question number seven का third answer सही है book origin of life written by Oparin ने लिखी थी Oparin तो रस्मी जा तुमने लिखा है फूर्थ लैमार के नहीं लिखा था रस्मी जा गलत एंसर राजुराय गलत एंसर और नविता गलत एंसर और पूर्डिमा गलत एंसर तुमने डार्विन कहा है डार्विन की book कौन सी है origin of species है मोना नागर सही एंसर और रोहन गलत एंसर डार्विन की book कौन सी है origin of species और मैंने पूछा है origin of life के बारे में तो origin of life किसकी है Oparin की है Oparin की है तो जिन लोगों ने third answer लगाया है उनका सही है सोच ये आपको याद होना चाहिए गलत नहीं होना चाहिए क्योंकि एक question और पूछ चुके है और पूछ चुके है एक बार अच्छा नीता चुपला तुमारा भी सही है चलो very good और देखते हैं नविता का answer सबसे पहले आ चुका है question number eight का नविता ने सबसे पहले answer दिया है नविता ने दो पॉइंट के साथ में नविता है और किसी को कोई मौका नहीं दे रही है एजाज लेकिन नविता ने मौके को ढूड़ा मौके का फाइदा उठा है question number eight का first answer सबसे पहले किस ने दिया है नविता ने answer दिया है उसके बाद सेमिलन हरानी ने दिया है उसके बाद राजुरुआय ने दिया है सेक्वेंस इसलिए बता देते हैं नई तो तुम लोग करते हो हमने दिया answer हमने दिया रस्मी जाका answer का पी लेट में आया प्रांजल का भी लेट में आया और इजाज का भी लेट में आया है और देखते हैं कौन बनेगा champion बहुत जबजस्त लुड़ाई चल रही है लड़कियों के बीच question number 9 question number 9 देखते हैं कौन बनेगा champion question number 9 फिर से एक बार इजाज ने मारी बाजी इजाज किसी को मौका नहीं दे रही है किसी को मौका नहीं दे रही है इजाज बिलकुल समभलने को मौका नहीं दे रही है जवाब तो रस्मी जाका आया लेकिन गलत आया जल्दवाजी में से मेरा नहरानी इजाज के जस्ट बात answer दिये रोहन ने बे या answer दिया सही answer दिया है और संदीप ने आजज नविता ने answer दिया लेकिन सब अप्रांजल ने answer दिया मौनानागर राजुराय सभी ने answer दिया है लेकिन सब से पहले इजाज ने answer दिया है हाँ रस्मी तुम्हारा सही तो है लेकिन दूसरी बार सही आया है पहले जो answer तुमने दिया है जो इजाज के इजाज के पहले तुमने एंसर दिया है अच्छा कोश्चन नमर 9 ठीक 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 तुम्हारा सही है हम कोश्चन नमर 8 का देख लिए थे तो इजाज किसी को कोई मौका नहीं दे रही है आगे खाता खोलने के लिए सेमिलन कुछ करिए रस्मे कुछ करिए इसनेहल कुछ करिए आउदेश आज मैदान में नहीं है कोश्चन नमर 10 आपकी स्कीन पर आ रहा है कोश्चन नमर 10 देखते हैं किसी को खाता खोलने का मौका मिलेगा या नहीं और खाता खोलने का मौका दे दिया है इजाज ने और रस्मी ने खाता अपना खोल दिया है बेरी गोट रस्मी रस् तो मिस्रा क्लासेश चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है जो भी लोग नए अटैच होते हैं चैनल को सब्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लीजे और वीडियो को अपने अपने ग्रुप में जरूर सेयर कर लें तो रस्मी जाक का खाता खुल चुका है अभी स सारा गेम बाकी है और इजाज सिक्स पॉइंट के साथ लीड कर रही है क्या इस मैच का होगा प्रड़ाम यह तो समय बताएगा अभी हम कुछ भी नहीं कह सकते हैं कुश्चन नमबर 11 आपकी स्कीन पर कुश्चन नमबर 11 आपकी स्कीन पर और जैसा कि मैं बता रहा हूँ आज इजाज किसी को मौका नहीं दे रही है बेरी गोड इजाज आज तूफ़ानी पारी खेल रही है इजाज तो कुश्चन नमबर 11 का सेकेंड एंसर सही है और सबसे पहले जौब दिया है इजाज ने कुश्चन यह है फ्रेग्मेंट आप डी अने सेप्रेटेड बाई आट टेक्निक नोन एस तो कौन सी टेक्निक है जिसके द्वारा डी अनेस फ्रेग्मेंट को सेप्रेट किया जाता है वो टेक्निक है जैल इलक्टो फोरेसिस जैल इलक्टो फोरेसिस टेक्निक के द्वारा DNA के सेग्मेंट को एक दूसरे से अलग-अलग किया जाता है तो कोश्चन नमर 11 का सेकंड एंसर है और सबसे पहले एंसर दिया है इजाज ने आज इजाज किसी को मौका नहीं दे रही है सौरप मिस्सा क्रासेश चैनल पर आपका बहुत स्वागत है और इजाम-ल-हक आप बहुत गोल मारते हैं भाई नीट ऐसा नहीं चाहती है वास्तों में अगर डाक्टर बनना है तो आपको कांटिन्यूटी बरकरार रखनी होगी और ये सफलता की सबसे पहली सिली होती है मार्टिन्यूटी हम चाहेंगे सभी लोग मैंटिन रहें और इस मैदान में आएं और उत्रें और अपनी अपनी पूरी ताकत लगाएं और अपनी कितनी प्रप्रेशन है उसका प्रदर्शन करें योट्यूब के इतिहास में पहली बार ऐसा आपके लिए प्लेट फार्म मे है उसका पूरा फाइदा उठाएं कोश्चन नमबर ट्वैल आपकी स्कीन पर कोश्चन नमबर ट्वैल आपकी स्कीन पर आ चुका है देखते हैं कौन बनेगा चंपियन किस में कितना है दम इजाज कर दो रहें इजाज कर दो रहें इजाज का कहना है मैदान में किसी भी चीज की रहें नहीं की जाती है इजाज में हर इजाज का कहना है कि कुरचेतर में अपने कमटीटर पर किसी भी प्रकार की रहें नहीं करना है और ऐसा ही कर रही है इजाज आज पहली बार ऐसा घमासान एक दरपा किसी को कोई मौका नहीं दे रही है इजाज सबसे पहले इजाज का एंसर आया है कोश्चन यह है दा सेपरेटेड बेंड आप डी अने और कट आउट फ्राम दा एग्रो जेल एंड एक्स्टेक्टिट फ्राम दा जेल पीस दिस स्टेप इस नोन ऐस यह स्टेप क्या कह कहलाता है यह स्टेप इल्यूशन कहलाता है सौरब तुमारा एंसर तो सही है लेकिन सबसे पहले इजाज ने दिया है एंसर यहाँ पर दौड हो रही है नीट एक्जामनेशन एक दौड होता है सही से मतलब नहीं है तीन घंटे के अंदर किसने पारी अच्छी खेली है तो तीन घंटे में हमें देखना है हमने चेक कर लिया है सौरब चेक कर लिया है आप अपने को चेक करिए सबसे पहले इजाज का तुमारे कहने पर हम और चेक के ले रहे हैं और तुमको बताय भी दे रहे हैं सेक्विंस क्या है सेक्विंस भी बताय दे रहे हैं सबसे पहले ब्राउनियन ने दिया है, उसके बाद सिमिरन हेरानी ने दिया है, उसके बाद रस्मी जहा का एंसर आया है, उसके बाद 시य का आया है, इसने हल पांडे का आया है प्रांजल सिंग का आया है और नविता का एंसर आया है उसके बाद तुमने एंसर दिया है सौरब काफी लेट दिया है और जैसा कि नविता ने कहा है रीप्रेस करके आप चेक कर सकते हैं तो आपका एंसर काफी लेट आया है तो कोश्चन नमर 12 का स second answer सही है ये सारी question ncrt की हैं और हमको ये बता रहे हैं ncrt book हमारी कितनी तयार है क्योंकि सारी question हमारी pool खोल नहीं है और जाग जाईये जुट जाईये लग जाईये question number 13 पर और अपना खाता खोड़ लीजिये इजास दिखती रह जाये मौका धूर ये मौका धूर लिया है रस्मी जाने मौका ढूर ये question number 13 question number 13 मौका ढूर लिया है रस्मी जाने question number 13 मौका ढूर लिया है रस्मी जाने और सबसे पहले सही answer दिया है रस्मी जाने रस्मी जाके दो point हो चुके हैं दूसरी बार मौका ढूर लिया है देखिए जब point न मिल नहें हो तो आपको मौका ढूरना पड़ेगा question यह है यह पिछले साल question आया था 2019 में some strain of bacillus throgenesis produce protein that kills certain insects such as कश्मे टोबैको बड़ वार्म आर्मी वार्म बीटल प्लाइस मास्क्योटो आलाब दायबब सभी को मारता है यह यह सभी को मारता है तुम्हें याद रखना है तो फूर्थ answer सही है जैसे कई लोगों के जैसे नविता का answer गलत है नविता ने अपना answer गलत दिया है और मुलिकारजन ने भी answer अपना गलत दिया है फूर्थ answer सही है और एजामल हक का भी answer गलत है तो फूर्थ answer सही है कोश्चन नमर 13 का फूर्थ answer सही है हमने तुमको बताया है कि नीट एक्जामनेशन में जितने भी बायो के question आते हैं total NCRT से आते हैं और NCRT से ही मैंने सारे question उठाये हैं और कितनी तयार है हमारी NCRT सब कुछ यह series तुम्हारे सामने लाकर करके रख दे रही है आप जागिए उठिए सोचिए बिचारिए question number 14 आपकी skin पर question number 14 देखते हैं कौन बनेगा champion question number 14 यह रहा आपकी skin पर question number 14 question number 14 आपकी skin पर है 14 और देखते हैं answer सबसे पहले किस ने दिया है question number 14 answer तु लगता है सब के सही है very good और इजाज का answer गलत है जल्दबाजी में दिया है answer इजाज दे मोना नगर एक गलत answer है आपने जल्दबाजी में answer दिया है और मेतीज ने भी जल्दबाजी में दिया answer है गलत answer है परस्ना आता है कि question number 14 का सबसे पहले किस ने answer दिया है question number 14 का सबसे पहले answer दिया है Rohan Brownian ने answer दिया है Rohan Brownian का खाता खुल चुका है very good Rohan Brownian, Simran Hirani तुमने answer तो पहले दिया लेकिन गलत answer दिया है 14 का तुमने third लगाया है third नहीं है second answer सही है question ये पूछा है example of estinothermal animal पहला अप्षन है डॉग फिस दूसरा अप्षन है वेल फिस नेस्ट है इलक्टिक फिस नेस्ट है कैट फिस देखा जाए इस्टीनो थर्मल एनिमल का मतलब क्या होता है जिनकी बाड़ी का टंप्रेचर हमेशा कांस्टेंट रहता है atmospheric temperature कुछ भी हो अपनी body का temperature change नहो constant बना रहे तो उसे क्या करते है stinothermal animal करते है और ये property के वर birds और mammals में होती है तो dog fish क्या है एक fish है electric fish क्या है फिस है और kite fish क्या है ये भी फिस है तो ये फिस देखे fishes, amphibians reptiles ये cold bladder animals होते है इनकी body का temperature atmospheric temperature के recording घटा बढ़ता रहता है तो ये हो नहीं सकता और whale fish का एक mammals है जिसकी body का temperature हमेशा constant रहता है और रोहन ने बाद को बहुत सही पकड़ा हाँ बेलकुल सही है रस्मी जा तो रोहन ने बहुत अच्छे से बहुत जल्दी इस बात का जवाब दिया question number 14 का second answer सही है question number 15 अभी किसी का कुछ नहीं बिगड़ा है सब कुछ हाथ में है और खड़े हो जाईए मैदान में question number 15 आपकी स्कीन पर आ चुका है और जैसा कि मैंने बताया आज इजाज आग उगल रही है रोहन ब्राउनियन ने गलत answer दे दिया है और मेलिकार्चन ने भी गलत answer दिया है मेथीस ने भी गलत answer दिया है बेरी गुट तो देखा जाए क्या होता है the species that invade a bar area are called जो bar area में सबसे पहले आती है species उस species को क्या कहते है पॉइनियर species कहते है तो question number 15 का first answer सही है और सबसे पहले answer दिया किसने है इजाज ने इजाज आज किसी को समलने का कोई मौका नहीं दे रही है इजाज आज किसी को बिलकुल समलने का मौका नहीं दे रही है और सोच के बैटी है कि हम रस्मी का करेंगे मौकाबला अगर रस्मी साथ बार champion रह सकती है तो इजाज क्यों नहीं रख सकती है आज हम को ये सोचने के लिए मजबूर कर रहा है एक बात कहने के लिए आज हम मजबूर हो रहे हैं आज पूरे भारत के अंदर लड़कियां क्यों जंडा गाड़ रही है इसका प्रूफ है आज जो कौन बनेगा चंपियन मिस्रा क्लासिस के दोरा चलाए जा रहा है यूटूब पर उससे साप प्रगट होता है इस पस रूप से देख रहा है क्यों लड़कियां अपना जंडा गाड़ नहीं है पूरे संसार के अंदर उसका सीधा साधा जो कहना चाहिए हमें आइंसर मिल लहा है लड़कियों में जो जुझारू पर हम देख रहे हैं लड़कों में वो जुझारू पर हम नहीं देख रहे हैं लडकियों में जो हम continuity देख रहे हैं लडकों में वो हम continuity नहीं देख रहे हैं लडकिया जब से join ही है एक भी goal नहीं मारी हैं लडके देखा जाए तो goal मारने का एक record बना रहे हैं तो यही सब कारण से लडके पीछे हो रहे हैं और लडकिया पर चमपहरा रही हैं केवल पढ़ा ले लिए किसी भी छेत्र को ले लिए आज लड़कियां हाद छेत्र में अपना जंडा गाड़े हैं और आज हम इस बास से गौरवानमित भी हूं हम अपने को बहुत गर्ब फिल करते हैं क्योंकि अलेड़ी दो लड़कियां मेरी भी डाक्टर हैं तो आज हम यह गर्ब से कह सकते हैं कि मेरी ही किवल दो लड़किया नहीं पूरे भारत के जितने भी गारजियन है अगर उनकी लड़किया डाक्टर बनना चाहती हैं तो मिस्ना क्लासिस प्लेट फार्म पर आएं और हम उनको डाक्टर बनाएंगे फ्री आप कास्ट चलिए आगे देखते हैं कोश्चन नमर सिस्टीन कोश्चन नमर सिस्टीन कोश्चन नमर सिस्टीन देखते हैं कौन देगा जो आप सबसे पहले किसमें कितना है दम कोश्चन नमर सिस्टीन आपके लिए चैलेंज बनके आया है और इस चैलेंज को सुईकार किया है रस्मी जहा ने रस्म हो चुकी है रस्मी जा और कुश्चन नमर 16 का एंसर है फर्स्ट बहुत लोगों ने फूर लगाया है जैसे नविता ने फूर लगाया है गलत है आप री चेक करिए आपका एंसर बहुत बाद में आया है कुश्चन यह दिया गया है स्पीसीज एरिया रिलेशमसिप इस इस्टीट प्लाइन डिस्क्राइब बाई दा एक्यूशन जो फर्स्ट एक्यूशन है उसके दोरा हम डिस्क्राइब करते हैं और बुक में देखें NCRT की बुक में यह ग्राब बना है और यह एक्यूशन भी लिखी है वहीं से सारे कुश्चन मैंने उठाए हैं हम बताये दे रहे हैं सौरब भीया एक बार हम और चेक किये दे रहे हैं लेकिन बार बार आप प्लीस निवेदन न करें आप स्वेम चेक करें देखें हम एक बार बताये रहे हैं दूसरी बार तुमको बता रहे है रस्मी जहासब से पहले एंसर दी है उसके बाद इस नहल ने दिया है सेमिरन ने दिया था एंसर अपना एंसर वापस ले लिया है उसके बाद मिथीस का एंसर आया है उसके बाद ब्राउनियन का एंसर आया है उसके बाद इजाज का एंसर आया है उसके बाद नीता का एंसर आया है और उसके बाद मुलिकारजन का एंसर आया है और तब तुम्हारा सौरब आया है काफी लेट आया है और आप स्वेम चेक कर सकते हैं तो भीया नेट तुम्हारा स्लो को चल ला है परेशान हमको कर रहे हो भाई हम तो जो पहले एंसर देगा उसी का नाम लेंगे तीक है क्योंकि नेट स्लो का हमारे पास कोई वो रास्ता नहीं है कोश्चन नमर 17 आपकी स्किन पर देखते हैं कौन मौका निकालता है इजाज की आखों में धूल जोग करके कौन आगे बढ़ जाता है और कोश्चन नमर 17 बिल्कुल इजाज की आखों में किसी ने धूल नहीं जोग पाई इजाज अपनी आखें खोल करके काम कर रही है बेरी गोट इजाज जितनी तारीब करो लड़कियों की उतनी कम एंसर सब का सही है लेकिन पूर्णिमा का गलत है और सौरव का गलत है मोना नागर सही एंसर प्रांजल सही एंसर पूर्णिमा गलत एंसर सौरव गलत एंसर नीता चोपडा सही एंसर और नविता सही एंसर रस्मी जाज सही एंसर सिमिरन सही एंसर इसनेहल सही एंसर और सब से पहले दिया है इजाज ने सही एंसर very good इजाज सोचिये विचारिये इस नेहल आज तुमारी जबानत भी जब्द कर दी है इजाज ने रस्मी सिमिरन को सोचिये आज तो जबानत जब्द कर दी है इजाज ने और इजाज का मानना है कि कुरुछेतर में सब कम टीटर होते हैं और कुरुछेतर के बाहर हम सब आपस में भाई बहन है उसका पूरा पारण कर रही है इजाज अगर जो इस बात को आप भी समझते हो तो आईए मैदान में और दिखाईए अपनी ताकत अभी बहुत कुछ बाकी है कुश्चन नबर एटीन आपकी स्कीन पर आ चुका है मैं बार बार एक चीज़ कह रहा हूँ कि आज इजाज किसी को मौका नहीं दे रही है लेकिन इस नहल ने उनकी आख में मिर्च जोग दी है और खाता खोल दिया है इस नहल ने इजाज की आखों में जोकी मिर्ची और खोल दिया है अपना खाता बेरिगोट इस नहल ऐसा ही काम करना होगा आप लोगों को भी इस नहल बेरिगोट इस नहल बेरिगोट जो दिया है तुमने चकमा किसको इजाज को बेरिगोट तो कोश्चन ये है कोश्चन ये है ओजोन होल इस दा एरिया एबब 엔्टारिटिका सोन इन तो कैसा ओजोन होल का एरिया दिखता है? परपल कलर का दिखता है तो जिन लोगों ने परपल कलर लगाया है इजाज तुम्हारा गलत हो गिया हाँ इजाज मिर्ची जोग दी है आखों में और इसने हल निकल गई है और देखते हैं अब तुम क्या करती हो कुरुचेतर में कैसे बदला लेती हो ये तो समय बताएगा कुरुचेतर के बाहर सभी आपस में भाई वहन लेकिन कुरुचेतर के अंदर कम टीटर और ये रहा कोश्चन नमबर 19 आपकी स्कीन पर आ चुका है और फिर से इसने हल ने सब की आँखों में जोग दी है मिर्ची अभी इजाज की आँखों में जोग दी है मिर्ची और अब सब की आँखों में जोग दी है मिर्ची और निकल गई है इसने हल आगे इसने हल दो पॉइंट पर चल लही है देखा जाए कोश्चन क्या दिया ग एंटार्टिका डबलप एच एयर बिट्वेन मतलब ओजोन हेर ओजोन होल एंटार्टिका के ऊपर हर वर्स कब दिखाई देता है तो देखा जाए कब दिखाई देता है लेट अगस्त और अर्ली अक्टूबर लेट अगस्त और अर्ली अक्टूबर यह एंसर सही है मतलब question number 19 का first answer सही है मोनन अगर तुमने answer गलत दिया है प्रांजल सही answer नीता चोप्राक सही answer लोहन ब्राउनियन गलत answer और नमिता सही answer मेथीस गलत answer और इसनेहल पंडे ने सबसे पहले answer दिया इजाज मैंने बताया है कि तुमारी आँखों में जोग दी है मिर्ची इसनेहल ने और रस्मी जा तुमने answer तो दिया लेकिन गलत answer दिया है तो answer इसका क्या है लेट अगस्ट एन अर्ली अक्टूबर जहाँ पर ओजोन हूल के बारे में figure बनाया गया है उसी के नीचे देखिए छोटे छोटे लाइनों में लिखा है पतले पतले अच्छों में वहीं से मैंने ये question उठाया है NCRT से आप अंगली नहीं उठा सकते है कि ये question NCRT का नहीं है क्योंकि 100% proof के साथ सारे question है NCRT के अगर गलत होते हैं तो गलती मेरी है क्योंकि NCRT हमने अच्छे से नहीं पढ़ी है तो अभी बाकी है समय और मौका हमारे पास है नीट जैसे एकजाम को तहस नहस करने का अगर हम NCRT अच्छे से त्यार कर लेते हैं तो question number 20 हमारे सामने बहुत जल्दी होगा question number 20 देखते हैं कौन देता है जो आप सबसे पहले question number 20 और question number 20 20 20 ओफो पूरी ताकत जोक रही है सिमिलन सिमिलन पूरी ताकत लगा रही है लेकिन एजाज उनकी ताकत पर फिर रही है पानी बेरी गोड एजाज एजाज आज तुम्हारे तूफान के सामने तुम्हारी सोनामी लहरों के सामने कोई भी टिक नहीं पाएगा आउधेस बहुत लेट में आये हो भाई मेरा ऐसी गलती मत करिये आउधेस बहुत लेट में आये हो question 20 हो चुके हैं और एजाज आग उगल रही है इजाज सोनामी लहरे ला चुकी है और उस आग में सारे बच्चे जल रहे है सोनामी लहरों में सारे बच्चे बच्चिया डूब रही है आउधेस कुछ खरो मुलीकारजन ने कहा है कि पहले answer में ने दिया है question 20 का हम तुमारी बात का स्वयगत करते है और च्चिक के ले रहे है कोशिच नमर बीस का सबसे पहले दिया है इजाज ने answer फिर उसके बाद इस नहर ने answer दिया है फिर उसके बाद रस्मी ने answer दिया है उसके बाद मुलिकार जन ने answer दिया है मुलिकार जन तुमने पहले answer नहीं दिया है मैंने sequence आपको बता दिया है तो पहले तुमने answer नहीं दिया है मुलिकार जन तो question number 20 का second answer सही है ऐसा घमासान, ऐसा एक तरफा युद्ध ऐसी उगलती हुई आग आईसी सोनामी लहरे हम जीवन में पहली बार देख रहे हैं चलिए कोश्चन नमर 21 आपकी स्कीन पर 21 आपकी स्कीन पर देखते हैं कौन बनेगा चंपियन आपकी स्कीन पर कोश्चन आ चुका है और रस्मी जहा ने चैलेंज को किया सुविकार रस्मी जहा ने कहा है कि हम चैलेंज को सुविकार करते हैं इजाज के और कोश्चन नमर 21 का सेकेंड एंसर है रस्मी जहा चार पॉइंटों के उपर चल लही है और इजाज 11 पॉइंटों के उपर चल लही है बेरी गोड चल लही है तो question number 21 का answer कौन सा है second answer सही है second answer सही है question यह है which one of the following statement is wrong wrong statement हमको बताना है और wrong statement कौन सा है पहला option दिया गया algae increase the level of dissolve oxygen in the immediate environment गलत बात है algae अगर ग्रो करेंगे तो oxygen बहुत जदा वो यूज करेंगे तो level oxygen का कम हो जाएगा algal bloom पैदा हो जाएगा दूसरा क्या है algae is obtained from क्या दिया गया algin is obtained from नहीं पहला तो सही है क्योंकि photo census करेंगे और oxygen बहुत छोड़ेंगे दूसरा क्या है algae is obtained from red algae ये गलत है algae brown algae से प्राप्त किया जाता है red algae से नहीं प्राप्त किया जाता है और कैराजीन ये red algae से प्राप्त किया जाता है तो second answer गलत है 21 का second answer गलत है और यही हमसे पूछा भी गया है तो देखते हैं रस्मी जा क्या गुड़ खिलाएंगी किसको इजाज को या आउधिस क्या कर पाएंगे इस मैच में ये तो समय बताएगा या सिमिरन अपना खाता खोलेंगी आज ये भी देखने की बात है सिमिरन उठिये जागिये question number 22 आपका इन्जार कर रहा है question number 22 question number जरूर टाइप करे question number 22 और देखते हैं किस ने दिया है जवाब सबसे पहले question number 22 सबसे पहले जवाब दिया है प्राणजल सिंग ने लेकिन गलत जवाब दिया है इसलिए इनका consider नहीं किया जाएगा और दूसरे नमर पर इजाज ने answer सही दिया है 22 का first answer सही है इजाज फिर आगे निकल चुकी है 12 point इजाज के हो चुके है आउधेश तुमारा answer सही है रस्मी जाज सही answer मोना नगर सही answer और नविता सही answer लेकिन answer का भी लेट आया है और answer किसका similar का भी सही है आउधेश का भी सही है नीता का भी सही है लेकिन जवाब सबसे पहले इजाज का सही जवाब इजाज काया है इसलिए point इजाज के खाते में जाएगा तो देखा जाए क्या दिया गया है select the correct statement सही statement देखना है आपको क्या है sequoia is one of the tallest tree सही बात है sequoia सबसे tallest plant है और sequoia को क्या खा जाता है father of forest कहा जाता है अगर आपको नहीं मालूम है तो आप note कर लेना sequoia को क्या कहते है father of forest कहा जाता है बिल्कुल सही answer है very good question number 23 आपकी screen पर बहुत जल्दी आएगा प्राणजल 21 का second answer था 21 का second answer है और 23 आपकी screen पर आ चुका है question number 23 हमको देखना पड़ेगा किसने सबसे पहले दिया है ज्वाब question number 23 23 का second answer है और किसने सबसे पहले ज्वाब दिया है 23 का 23 का सबसे पहले स्नेहल ने ज्वाब दिया है इसनेहल बेरिगोट इसनेहल ने ज्वाब दिया है इसनेहल के 3 पॉइंट हो चुके है और रस्मी जाके 4 पॉइंट हो चुके है सिमिरन का भी खाता नहीं खुला है और सबसे बड़ी रोणा सबसे बड़ी रुकावट बनी है वही जानी पहचानी इजाज तो फिर भी इसनेहल और रस्मी इजाज की आखों में मिर्ची जोग करके आगे निकलने का पूरा प्रयास कर रही है पूरी ताकत लगा रही है और देखते हैं कोस्चन नमबर ट्वंटी फूर ट्वंटी फूर आपके स्किन पर आ चुका है कोस्चन नमबर ट्वंटी फूर ट्वंटी फूर रस्मी जा का एंसर आया ट्वंटी फूर रस्मी जा ने दिया एंसर रस्मी जा ने एंसर दिया है रस्मी जा के 5 पॉइंट ह हो चुके हैं बेरिगोड रस्मी जा पांच पॉइंट हो चुके हैं मैंने कहा है कि कोश्चन नमबर जरूर डालिए अगर कोश्चन नमबर कोई नहीं डालता है और पहले एंसर देता है तो हम कंसीडर नहीं करेंगे तो ध्यान रखना सभी का अंसर सही है बेरिगोड 24 का second answer सही है कोश्चन क्या है विच वन आपदा फालोइंग statement इस रांग यह जरूर देखना कोश्चन में यहां पर भी neet में भी करेक्ट पूछ रहा है या रांग पूछ रहा है कभी कभी कोश्चन पढ़ने में हमसे गलतियां हो जाती है और उन गलतियों से हमारे नमबर चले जाते हैं पहला अप्षन क्या है क्लोरेला एंड इस्पारोराइना और यूस एज इस पेस फूट ये बात सही है कोई भी स्पेस पर जाता है तो यही दोनों अलगी अपने साथ ले जाता है यह यूनी सेललर ग्रीन अलगी है और इनमें हाइस्ट एमांट में प्रोटीन पाई जाती है और photosynthesis करेंगे oxygen gas छोड़ेंगे तो food और oxygen दोनों हमको इन से मिलती है दूसरा option क्या है Manitol is a store food in Rodo Faisi ये गलत बात है Rodo Faisi में food Manitol के रोप में store नहीं किया जाता है तो हमसे wrong statement पूछा गया है तो 24 का second option सही है मतलब wrong है तो question number 24 का second answer है question number 25 की तरफ हम बढ़ रहे है 25 आपकी स्कीन पर ये रहा question number 25 question number जरूर डालिए जैसे हमें देखने में दिक्कत नहोँ और मैंने तुमको जैसा की बताया है question number 25 25 इस यूपी की लड़की ने इजाज की आँखों में ऐसी मिर्ची जोकी है कि गुलाब जल से भी जलन दूर नहीं हो रही है तो देखा जाए क्या होता है इसनेहल ने बारी बाजी मार दी है इसनेहल चार पॉइंटों पर पहुँच चुकी है इसनेहल के चार पॉइंट हो चुके है रस्मीजा के पाँच पॉइंट हो चुकी है रोहन का एक पॉइंट है और इजाज के बारा पॉइंट है किसी के पास कोई मौका नहीं है इसनिहल हाँ रस्मीजा इजाज की आखों में यूपी की लड़की इसनिहल ने ऐसी मिर्चीज हो की है कि गुलाब जल से भी वो जलन दूर नहीं हो पा रही है इसलिए इजाज कोईचन जब तक देखती है तब तक किस नहल जो आप दे डालती है असली रिजन इजाज यही है कुछ करो इजाज और कोईचन नमर 26 आपके सामने 26 आपके सामने कोईचन आ चुकए है कोईचन नमर 26 हमने कहा है हमने तुमको कहा है कि सनेहल ने रश्मी एजाज की आखों में जोग दी है मिर्ची और उस मिर्ची का पूरा-पूरा फाइदा किस ने उठाया है किस ने उठाया है मिथीश ने उठाया है very good में ते इस 26 का first answer सही है आउधिश ने लगाया था first answer सबसे पहले लेकिन आउधिश ने अपने answer को लिया वापस इसलिए आउधिश का नाम नहीं ले पा रहे हैं तो question number 26 का first answer सही है देखे question number first बहुत important फिर से हम बताया दे रहे हैं पढ़के समझाया दे रहे है which one of the following characteristics is not sheared by bird and mammals कौन सा characteristic features bird और mammals से shear नहीं करता है पहला option है वीवी parity दूसरा है one-bladed nature तीसरा है ossified endoskeleton और nest है breathing using lungs तो इस question का है which one of the following characteristic is not sheared by birds or mammals birds और mammals से कौन इन में से character share नहीं होता है तो question number 26 का first answer है baby parity तो देखा जाएं क्या होता है birds और mammals अपने यंग क्या दिया गया है एक minute which one of the following characteristics is not shared by birds and mammals मतलब ये character दोनों में share नहीं करता है सबका अपना अपना individual है birds का भी mammals का अपने बच्चों को protect करते हैं हाँ प्रोटो तीरियंस एजाज ओवी परस्षोते हैं अंडे देते हैं और अंडों से जब बच्चे निकलते हैं तब उनको दूद पिलाते हैं बेलकुल सही नीताजन और रस्मी जा ए और सी बोली है रस्मी जा सीजराए एक मिनट हम चेक कर लेते हैं और सीफाइट इंडो स्केलिटन हाँ तो यह सेर करता है इंडो स्केलिटन इसका birds का भी ऑस्सिफाइड होता है और mammals का भी होता है और यह कह रहे हैं कौन सा not shared करता है नाट मिटिया पूछाए रस्मी जा तो second answer भी share करता है third answer भी share करता है और fourth answer भी share करता है बचा कौन सा first answer first सही है मेरी दास ने का third नहीं हो सकता बिलकुल हम भी यह कर रहे हैं बाकी तीनों shared करते हैं लेकिन first answer shared नहीं करता है तो first answer सही है समझें इसलिए मैं हर question को समझाते हुए आगे बढ़ रहा हूं क्योंकि question अगर जो आ जाए तुमसे गलतिया नहों इसलिए हम समझा रहे है question number 27 आपकी skin पर आ रहा है question number 27 आपकी skin में question number 27 आपकी skin पर आ चुका है कौन बनेगा champion आज का और रस्मी जहाने पूरा फाइदा उठाया उसके बाद आउधिस का answer उसके बाद सिमिरन का और मेथिस तुमारा answer गलत हो चुका है तो रस्मी जहा के 6 point हो चुके है very good रस्मी जहा 6 point तुमारे हो चुके है और इसनेहल के 4 point हुए है रोहन का 1 point हुआ है इजाज के 12 point हो चुके है बहुत अच्छा match बहुत सांदार match तो question number 27 का third answer सही है थर्ड answer सही है बाइ cartilisness fishes का indoor skeleton किसका बना होता है cartilis का बना होता है और cartilisness fishes conduct these class के अंतरगत आती है चलिए question number 28 कौन बनेगा champion किस में कितना है दम ये सारी बातों का जौब मिलेगा दो question के बाद question number 28 आपकी screen पर आ चुका है कौन बनेगा champion कौन देगा इजाज को टक कर वाह सबसे पहले रस्मी जा का answer आ चुका है रस्मी जा साथ पॉइंटों पर पहुँच चुकी है बेरी गोट रस्मी जा रस्मी जा साथ पॉइंटों पर पहुँच चुकी है तो question number 28 का first answer सही है question ये दिया गया है which of the following features is not present in the phylum arthropoda phylum arthropoda में parapodia नहीं पाए जाते हैं parapodia किस में पाए जाते हैं phylum anilida का एक members है nares nares में parapodia पाए जाते हैं देखे आर्थो पोड़ा में jointed appendices पाए जाती है kytinus एक जो skeleton पाए जाता है metametric segmentation पाए जाता है ये तीनों character पाए जाते हैं लेकिन anilida में एक है nares animal होता है उसमें parapodia पाए जाते हैं और उन parapodia के दौरा वो swimming में यूज करता है तो arthropoda में क्या नहीं पाए जाते हैं parapodia नहीं पाए जाते हैं और प्रज्वल मिस्रा क्लासे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है और जो लोग नए आये हैं चैनल को सब्क्राइब कर ले वीडियो को लाइक कर लिजे वीडियो को अपने अपने ग्रूप में जरूर सेयर कर ले आउदेश तुमारा एंसर सही है लेकिन लेट में आया है मोननागर सही एंसर लेट और नभीता सही एंसर लेट आया है और रस्मी जाका तो सही एंसर है ही सबसे पहले आया है question number 29 आपकी स्कीन पर आ चुका है देखते हैं कौन बनेगा चंपियन किसमें कितना है दम question number 29 आपकी स्कीन पर मौजूद है और एंसर आ चुका है रस्मी जाने दिया एंसर सबसे पहले रस्मी जाने सबसे पहले उसके बाद इसनेहल उसके बाद सिमरा नहरानी उसके बाद नवीता और कई लोगों के एंसर गलत भी है इजाज ने गलत एंसर दिया है फूर्त एंसर सही है 29 का सबसे पहले रस्मी ने दिया रस्मी के आठ पॉइंट हो चुके है आठ पॉइंट रस्मी के हो चुके है very good अब देखा जाए 29 क्या है क्या दिया गया है body having miss work of cells internal cavities lined with food filtrating fragulated cells and indirect development are the characteristic of phylum तो भाईया यह character किसमे है यह पूरी फेरा में होता है coinocyte cells के बारे में बात की गई है तो coinocyte cells body cavity को line करती है और food को यह capture करती है ग्रहड करती है तो coinocyte cells के वल phylum पूरी फेरा में पाई गई है और यह जो character बता रहे है वो coinocyte cells के हैं और coinocyte cells के वल phylum पूरी फेरा में पाई जाती है और कहीं नहीं पाई जाती है इजाज ने का मिस्टिक हो गया है चलिए कोशन नमर 30 देखते हैं क्या होगा इजाज स्टार्टिंग करती है और लास्ट भी करती है इजाज इस बात का जवाब मुझे मिलेगा बहुत जल्दी बहुत जल्दी मिलेगा और सबसे पहले सबसे सही जवाब दिया है नविता ने दिया है बेरिगोट नविता नविता बेरिगोट जितनी तारीप करो उतनी कम क्योंकि नविता के तीन पॉइंट हो चुके है बेरिगोट नविता तुमने सही एंसर दिया है कोश्चन नमर 30 का fourth answer सही है हम question भी पढ़े ले रहे हैं क्या question है metagenesis refers to metagenesis क्या करता है metagenesis fourth क्या दिया गया alternation of generation between asexual and sexual phases of an organization बिल्कुल सही है इसी को alternation generation भी कहते हैं और चाहे metagenesis को दोनुबाते एक होती है मत्तब a sexual phase आए उसके बाद sexual आए फिर ek sexual आए फिर sexual आए तो sexual और asexual जो फेजे होती है जब एक के बाद एक आती है तब उसी को क्या कहते है metagenesis कहते हैं या alternation a残नरेशन कहते हैं alternation a to generation 10 किस ने use किया था इस ट्रास बर्जर ने यूज़ किया था आल्टरनेशन आप जन्रेशन टर्म तो बेरी गोट तुम लोगों ने बहुत अच्छा खेला जितनी तारीब करो उतनी कम और हमारा ये सोभाग है कि तुम जैसे बच्चे मुझे मिले हैं हमको खिलाने के लिए जो पूरे रूप करके नीट के प्रत अपने को समर्पित कर दीजिए यही हम तुम से चाहते हैं इतना कर दीजिए नीट तुमारी मुठी में आ जाए और दुनिया तुमारी मुठी में आ जाए और तुम दुनिया के सामने ठीक उसी प्रकार से अपने तेज को बेखेरो जैसे सूर अपने त और देखते हैं इस बात को कौन मेरे फालो करता है और कौन नहीं करता है क्योंकि सफलता की सबसे पहली सीड़ी होती है continuity तो लग जाईए जुट जाईए आज और अभी से और आज की विनर कौन सी है इजाज है आज की विनर इजाज है इजाज तुम्हें बहुत बहुत धन्य बात थैंक्यू तुमने एक दरफापारी खेली रस्मी ने पूरे रूप से तुमको रोकने का प्रयास किया लेकिन इतनी लीड बना चुकी थी कि रस्मी के हाथ पहर फूल चुके थे और तुम एक बार फिर से अपने बर्चस्र को बरकरार रखा और बेरी बेरी थैंक्यू झाल जयाल को rediskते थे प्रसन हमे बंडा चैंक्यर फ़्चस्व आपक्रास कोईंगरे प्रफाँ और वेड़किंश विर. क याल